तो Energy Conservation किस तरह से करें, एनर्जी को सेव किस तरह से करें, एनर्जी को कंजर्व किस तरह से करें। एक तो ये कि इस्तेमाल ही ना करें तो वो कंजर्व रहेगी, लेकिन इस्तेमाल तो करना है तो उसको इस्तेमाल किस तरीके से किया जाए। उसकी तरीके का क्या मतलब, ऐसे किया जाए कि उसका वेस्ट ना हो। और वेस्ट ना होने का मतलब ये कि इस तरह से की जाए कि वो बहुत ही एफिशिएंटली इस्तेमाल हो। एफिशिएंटली का इस्तेमाल ही कि आपको जो काम करना है वो काम हो एनर्जी से, बाकी कुछ काम नहीं हो। ठीक है, सिर्फ सारी एनर्जी उसी काम में जाए, वेस्ट ना हो। तो उसको फिर ये कॉन्सेप्ट ऑफ Efficiency कहते हैं। ये ये बोलना तो आसान है कि Efficiency ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन उसकी एक लिमिट होती है कि आप कितना कर सकते हैं। साइंटिफिकली एक लिमिट है कि आप इतना कर सकते हैं, उसके बाद आप उससे ज़्यादा एफिशिएंटली काम नहीं कर सकते। लेकिन कम से कम उस हद तक तो जाएं। तो उसको देखेंगे कि वो Efficiency की लिमिट क्यों होती है, तो उसके बारे में बात करेंगे इस इसके अंदर। तो ये Energy Conservation की बहुत सारी स्ट्रेटजीज हो सकती हैं। सबसे पहले कि इंक्रीज Efficiency। इंक्रीज Efficiency का मतलब जो भी मैंने आपको समझाया कि जितनी आपने एनर्जी लगाई वो ज़्यादा से ज़्यादा उस काम में लगे जिस काम के लिए आपने एनर्जी लगाई है। ठीक है, अगर आपने आ, खाना पकाना है तो वो सारी एनर्जी जो है अब अब आप उसको फील, अगर चूल्हा है ना, आप उसको फील कर रहे हैं, इसका मतलब वो एनर्जी जो है वो आपके ऊपर भी आ रही है। वो सिर्फ खाने पकाने के लिए नहीं खर्च हो रही, बल्कि सब जो है बाकी सब चीज़ों को भी गर्म करने के लिए वो वेस्ट हो रही है। तो उसको कैसे कम किया जा सकता है। और फिर उसके बाद इंसुलेशन। इंसुलेशन का मतलब आप घर के अंदर हैं, गर्मियों में आपने एयर कंडीशनर लगाया हुआ है। अब एयर कंडीशनर ऐसा लगा हुआ है कि वो खिड़की जो है वो आधी तो पूरी बंद ही नहीं हुई है, तो जो बाहर का जो गर्मी है वो पहले से ही अंदर आ रही है। तो वो एक उसके लिए इंसुलेट करना पड़ता है ताकि जो अगर सर्दियों में जो अंदर की बाहर की गर्मी अंदर ना आए और गर्मियों में जो अंदर की गर्मी है वो बाहर ना जाए। तो वो उसको उसके इंसुलेशन का कॉन्सेप्ट है, उसको भी हम तफसील से देखेंगे कि क्या होता है। रिड्यूस्ड कंजम्पशन, ये तो मैं पहले से ही शुरू से चल बोल रहा हूँ कि आप कम से कम इस्तेमाल करें तो ज़्यादा से ज़्यादा बचत होगी। ये तो एक बड़ी कॉमन सेंसिकल सी बात है। फिर वो आखिर में आके रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकिल। अगर कुछ नहीं हो सकता ना तो फिर जो कुछ भी आपने कंज्यूम किया है उसको रीयूज़ करें। जो बॉटल है, अभी आप देखेंगे बॉटल में कितनी एनर्जी जाती है। एल्यूमिनियम कैन है जो इसमें आप सोडा वगैरह पीते हैं, बोतल है, बोतल तो धो के दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं ना। एल्यूमिनियम कैन को फिर मेल्ट करके इस्तेमाल करना पड़ता है, वो ऐसे डायरेक्टली तो नहीं होता।
उसमें भी कितने सारे फ़ीसद हम लोग सिर्फ बाहर फेंक देते हैं। बोतलें जो है वो कई मरतबा इस्तेमाल हो सकती हैं अगर एहतियात से करें। अगर वो चिप विप हो गई तो फिर उनको मेल्ट करके दोबारा से बनाना पड़ता है। तो वो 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 चीज़ें हैं जो रीयूज़ वाली बात है कि हर किसी चीज़ का। अब हमारे पास प्लास्टिक बॉटल का पानी बहुत कॉमन हो गया है, वो उसमें वो तो बहुत ही ख़राब <laughs> चीज़ है इस तरह से कि वो प्लास्टिक बॉटल के अंदर जो प्लास्टिसाइज़र होते हैं ना, वो अपने हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। वो उसके उसमें से अगर आप स्पेशली अगर गाड़ी के अंदर जिसमें थोड़ी सी हीट से गर्म हो जाए वो, और पानी की बोतल उसमें लगी हुई हो और आप दूसरे दिन पानी पियेंगे तो सारा प्लास्टिसाइज़र पानी में चले जाएगा, जो आपके लिए बहुत नुकसानदेह। तो अब उसकी आसान तरीका ये है कि एक कैन होता है एल्यूमिनियम का, उस कैन के अंदर आप भर के पानी रख लें, दिन भर पीते रहें, वो ठंडा भी रखेगा, सब कुछ करेगा, उसी को फिर आप दोबारा इस्तेमाल करें। ना वो प्लास्टिक बॉटल को रिसाइकिल करने वाला प्रॉब्लम, ना वो प्लास्टिसाइज़र का प्रॉब्लम, वो एक मेटल का है, उसको कुछ नहीं होना। मेरा जो आ, मेरे पास है एल्यूमिनियम कैन, वो तकरीबन छः या सात साल का है, बल्कि ज़्यादा ही पुराना होगा। उसमें डेंट लगे हुए हैं, सब कुछ लगे हुए हैं, लेकिन वो ठंडा पानी रखता है और सारा दिन उससे भर के ले जाता हूँ, सारा दिन पीता रहता हूँ उससे। तो फिर वो बॉटल की ज़रूरत नहीं पड़ती। और प्लास्टिक बॉटल के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया, जो पानी की बोतल है अगर उसका हिसाब लगाएं तो पानी की बोतल का पानी उतना ही महंगा है जितना तेल पेट्रोल का आप ख़रीदते हैं। उसका हिसाब लगा के देखें गैलन में कितना आता है और आप पानी कितने का पीते हैं। तो वो वो सब चीज़ें हैं। और फिर ये बहुत ही बड़ी एक्सप्लॉइटेशन की बात होती है, ये जो रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हैं पानी के बोतल के लिए, वो वो एक अलग बहस है, उसमें कभी बाद में बात करेंगे। लेकिन उसको अगर रीयूज़ करने वाली बात है कि जितना मुमकिन हो सके ज़्यादा से ज़्यादा रीयूज़ करें। पानी की बोतल अगर प्लास्टिक की बना ही ली है तो बजाय इसके कि उसको गार्बेज में फेंकें, उसको रिसाइकल करें। प्लास्टिक बहुत आसानी से रिसाइकल हो जाता है। थोड़ी सी एहतियात करनी पड़ती है कि एक प्लास्टिक दूसरे दो मुख्तलिफ़ किस्मों के प्लास्टिक होते हैं, उनको मिलाना चाहें। अगर उसको मिलाने मिलाने का प्रॉब्लम ना हो तो बड़ी आसानी से वो रीमेल्ट करके रिसाइकल हो सकता है। इसी तरह पेपर है, पेपर को भी ज़्यादातर हम लोग जो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, अब कुछ बहुत कम लोगों ने न्यूज़पेपर पढ़ना पढ़ने का रख दिया है। अब तो सब आ, सारी कहानी टीवी से या आपके कंप्यूटर से आ जाती है। लेकिन रिसाइकल जो न्यूज़पेपर है वो अब भी काफ़ी सारा, मेरा ख्याल है चालीस पचास फ़ीसद पेपर जो है वो रिसाइकल पेपर उसके अंदर होता है, तो वो एक अच्छी चीज़ है। तो ये आखिरी स्ट्रेटजी है रीयूज़ एंड रिसाइकल वाली। उससे पहले अगर वो पहली वाली चीज़ें कर लेना तो फिर इस हद तक के पहुँचने की ज़रूरत ही नहीं होगी। अब ये देखें ये कहाँ जो हमारी हीट जो है वो कहाँ जाती है ज़्यादातर। अब वो मुख्तलिफ उसके ममालिक पे डिपेंड करता है। यूरोपियंस जो काफ़ी जगह जहाँ पे सर्दी ज़्यादा होती है वहाँ पे इसका केस मुख्तलिफ होता है, वो हीटिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। पाकिस्तान में गर्मी ज़्यादा होती है तो ज़्यादातर उसके फिर एयर कंडीशनर के लिए इस्तेमाल होता है। मैं जब यहाँ से यहाँ बड़ा हुआ था पाकिस्तान के अंदर, तो हमारे घर में कोई एयर कंडीशनर नहीं था और बड़े आराम से बड़े ही सहूलत से रहते थे, कोई कभी पंखे चलते थे बस, और बाकी कोई एयर कंडीशनर वगैरह की कहानी नहीं थी। अब किसी से बगैर एयर कंडीशनर के रहा नहीं जाता, तो वो एक वो एक बड़ी मसला है। तो उसमें हमारी पचास फीसद के करीब जो हीटिंग और कूलिंग में हमारी एनर्जी है वो इसी में चली जाती है, गर्म करने में या ठंडा करने में। यहाँ पे ठंडा करने में, दूसरे ममालिक में गर्म करने के लिए उसमें सारी हीट चली जाती है। तो वो फिर उसको ठीक है अगर इस्तेमाल करना भी है तो, लेकिन इस तरह से करें कि इंसुलेशन वगैरह करके कि आपकी वेस्ट ना हो वो जो एनर्जी आपने ठंडा करने के लिए लगाई है। और उसके अलावा फिर देखें वाटर हीटर है, लाइटिंग के अंदर, लाइटिंग में इतनी ज़्यादा नहीं होती, और कंप्यूटर वगैरह में तो बहुत ही कम होती है, तो कंप्यूटर का तो कोई मसला ही नहीं है, वो एक फ़ीसद दो फ़ीसद एनर्जी लगती है, वो तो चलता रहे, कोई मसला नहीं। उसी से आप खबरें भी देखें, उसी से आप गाने भी सुने, उसी से आप पढ़ें भी लिखें भी, कोई मसला नहीं। सिर्फ आँखों का मसला है, वो अगर ज़्यादातर इस्तेमाल करेंगे तो आँखों की ख़राबी का मसला है। वॉशर डिशर, ये वॉशर एंड ड्रायर, ये जो कपड़े धोने वाली मशीन होती है ना, इसमें वॉशर का तो इतना इतना नहीं होता प्रॉब्लम, जो धो कपड़े धोते हैं वो एक मरतबा भर दिया तो वो उसी से धुलते रहते हैं। लेकिन ड्रायर जो है ना, वो हमारे पास फॉर्चुनेटली ज़्यादा लोग इस्तेमाल नहीं करते, वरना दूसरी जगह पे ये वॉशर होता है, उसके बाद ड्रायर होता है। वो ड्रायर में सिर्फ गैस से, गैस जलाने से गर्मी होती है जिसको वो फिर टम्बल करके ड्राई करते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा हीट वेस्ट होती है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एनर्जी की जहाँ यूज़ घरों के हिसाब से, वो उनका डिस्ट्रीब्यूशन ये है। अब Efficiency की बात की थी, अब Efficiency कैसे निकालते हैं? इसका आसान, बहुत आसान तरीका है, इसकी जो मैथ है वो बहुत ही आसान है, तो don't worry about that, मैं आपको अभी समझा देता हूँ। तो Efficiency का निकालते इस तरह कि आपने कितनी हीट ली और उससे कितना काम लिया, सीधी सी बात है ना, इतनी हीट ली और इतनी सारी हीट ली और इतना सारा काम किया तो वो फिर Efficiency तो कम हो गई। अगर इतनी हीट ली और उतना ही काम किया तो फिर Efficiency बहुत ज़्यादा होती है। तो वो उसके लिए दो तीन डेफिनेशंस हैं। सबसे पहले कि हॉट रिजर्वायर, हॉट रिजर्वायर जो है जो गर्मी करेगा वो कैसे होगी। ये मैंने ये सारी चीज़ें पहले भी एक, एक सेक्शन में बता दी हैं थर्मोडायनामिक्स के सेक्शन के अंदर, तो मैं अभी सिर्फ उसको रिवाइज करना चाहता हूँ, और कुछ नहीं इसका मकसद है। तो हॉट रिजर्वायर जहाँ से हीट निकालें, यानी कार का इंजन। कोल्ड रिजर्वायर जो आपने काम किया उसके बाद जो इंजन बची उसको बाहर फेंकना, वो है आपका एटमॉस्फेयर, ठीक है। कार का इंजन और एटमॉस्फेयर एक रिजर्वायर है और एक डंप है उसका, हॉट रिजर्वायर और कोल्ड रिजर्वायर। बाकी हुआ काम, तो आपने क्यू सब एच हीट ली और उस आपने डब्ल्यू काम उसके ऊपर किया, तो उतना उतने में उसका आप रेशो ले लें W over Q sub H, कितना काम किया और कितना उसमें से हीट ली थी आपने बिगिनिंग में। तो डब्ल्यू क्या है, डब्ल्यू वही है Q H minus Q C, कितनी हीट ली थी और कितनी हीट ज़ाया कर दी, Q H minus Q C divided by Q H, ठीक है। उसको आप रीऑर्गेनाइज कर लें, इसका मतलब one minus Q C over Q H, ये आसानी से हीट ये आ जाती है।
तो ये ऊपर वाली है। अब वो एक सादी कार्नो एक आदमी था, उसने कहा था ये हीट क्या चीज़ होती है, हीट को आप कैसे डिफाइन करेंगे, गर्मी को कैसे डिफाइन करेंगे? गर्मी आप फील करते हैं ना, ऐसा तो नहीं है कि गर्मी आप कहें जी गर्मी जो है वो आप टेम्परेचर बताते हैं ना, गर्मी का तो कोई यूनिट नहीं है, टेम्परेचर का यूनिट है। तो उसने कहा कि वही करते हैं कि गर्मी के डिफाइन करने के बजाय टेम्परेचर को डिफाइन कर देते हैं कि ये टेम्परेचर इस गर्मी से रिलेटेड ये टेम्परेचर है। गर्मी तो बिल्कुल फिलोसॉफिकल चीज़ हो जाती है कि आपने गर्मी फील की, सर्दी फील की, उसको क्वांटिफाई नहीं कर सकते कि आज आज मैं बहुत गर्म हूँ, कितना गर्म हूँ भाई, वो बताएं आप कितने गर्म है, वो वो तो नहीं बता सकते कि मैं जी दस गर्म हूँ या नौ गर्म हूँ या आठ गर्म हूँ या एक ठंडा हूँ, वो तो इसको कोई नहीं। लेकिन आप टेम्परेचर बता सकते हैं कि आज टेम्परेचर जी पैंतीस हो गया है तो इस वजह से मैं बहुत गर्मी मुझे लग रही है, या आज टेम्परेचर ज़ीरो हो गया तो आज मुझे बहुत सर्दी लग रही है। तो सादी कारणों ने ये किया था कि गर्मी और सर्दी के बजाय टेम्परेचर का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। तो उसकी वजह से ये क्यू सब सी और क्यू सब एच जो है उसके बजाय उसने टी सब सी और टी सब एच लिख दिया था। तो नीचे वाला जो फार्मूला है ना वो आखिरी उसका एफिशिएंसी कहा जाता है, one minus T C over T H, one minus T C over T H. अच्छा, ये आगे पूरी आपकी जो कहानी थी उसको आप मल्टीप्लाई कर दें हंड्रेड से तो परसेंटेज आ जाएगी। तो एफिशिएंसी जो है, जैसे सोलर सेल की एफिशिएंसी है बीस पच्चीस फीसद, बीस फीसद से ज़्यादा इक्कीस फीसद हो गई होगी। इसका मतलब ये आपने जितनी ली उसका सिर्फ बीस फीसद जो है उसको कन्वर्ट किया इलेक्ट्रिसिटी में, बाकी वो गर्म गर्मी बन के बाहर निकल गई। हर एक कार की एफिशिएंसी भी होती है, जो आप कार हम आप ड्राइव करते हैं उनकी चौदह पंद्रह परसेंट एफिशिएंसी होती है, जो पावर प्लांट होते हैं उनकी पचास फीसद तक की एफिशिएंसी हो सकती है। तो वो इस तरह से निकालते हैं, यही टेम्परेचर, रिजर्वायर का टेम्परेचर और हॉट रिजर्वायर का टेम्परेचर और लो रिजर्वायर का टेम्परेचर, तो उससे निकाल के आप आ, सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो अब भी मैं मैं गया था एक जगह यहाँ पे लाहौर में ही देखने के लिए कि ये यहाँ पे कैसे इसको आइडेंटिफाई करते हैं। अप्लायंसेस जो है, फर्स्ट स्पेशली जो रेफ्रिजरेटर है ना, वो बहुत बड़ी अप्लायंस है, काफ़ी उसमें से हीट निकलती है, काफ़ी एनर्जी उसमें यूज़ होती है, तो उनको आइडेंटिफाई कैसे करें। तो यहाँ पे भी ये स्टार गाइड यहाँ पे भी बहुत इस्तेमाल होती है कि हर हर रेफ्रिजरेटर पे एक ये येलो स्टिकर लगा होता है जिससे पता चलता है कि इसमें इसकी एफिशिएंसी कितनी है। तो वो एफिशिएंसी फिर उसको seasonal energy efficiency ratio S E E R, वो उसके हिसाब से अब देखते हैं कि एक सीज़न में कितनी एनर्जी ये लेगा। तो जितनी भी उसकी पूरी एनर्जी होती है उसके डिवाइड कर देते हैं, जितने भी टाइम उसको चलता हो तो उससे वो एनर्जी आती है। जितनी राइट पे चलते जाएंगे उतनी उसकी आपकी एनर्जी एफिशिएंसी ज़्यादा होती जाएगी। तो आप ये सब चीज़ें लिखी होती हैं उसके ऊपर। अब आप रेफ्रिजरेटर कहीं पाकिस्तान में भी ख़रीदने जाएँ तो उसमें लिखा होगा कि एक साल में या एक दिन में या एक महीने में आपको कितने पैसे इसके इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस कितने होंगे। अब वो इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस ऊपर नीचे होते रहें तो वो दूसरी बात है, लेकिन उस वक्त के चार्जेस उस पर यकीनन लिखे होते हैं। तो इसके बारे में अभी आपको थोड़ा सा और बता दूंगा अगले मॉड्यूल के अंदर कि ये सीयर जो है।
इससे आपको हर चीज़ के लिए एक आइडेंटिफिकेशन मिल जाती है। जो अगर आपका रेफ्रिजरेटर दस साल पुराना है ना, ये लिटरली मैं आपको बात बता रहा हूँ, दस साल पुराना है ना, इसका मतलब है कि आपके इतनी वेस्टेज है कि आप जो उसको चेंज करेंगे नए रेफ्रिजरेटर में आपके पैसे बचेंगे। या दस साल पुराने फ्रिज के चलाने के बजाय उसको आप अलग रख दें, बंद कर दें बिल्कुल, या कबाड़ियों को दे दें, और आप एक नया फ्रिज लेके आप इस्तेमाल करें, तो उससे पैसे आपको, जितने पैसे आपने खर्च किए हैं ख़रीदने पे, उससे ज़्यादा पैसे उसको अगले दस साल के अंदर आपको मिल जाएंगे। तो ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसको समझना ज़रूरी है एफिशिएंसी के लिए।